जय हिंद दोस्तों, मैं सचिन यादव आप सबका स्वागत करता हूं SD Campus पर। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और आप एक लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं कि mts की एग्जाम डेट कब आएगी, जूनियर असिस्टेंट LDC stenographer की DSSSB की सर एग्जाम डेट कब आएगी। तो मैं आज आप सभी को इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं कि आपका एग्जाम कब होने वाला है, जुलाई में आपका पेपर होगा या अगस्त में आपका पेपर होगा, और कैसे करें अच्छा स्कोर, कैसे आप अपना अच्छा स्कोर करेंगे। आप सभी अच्छे से जानते हैं कि जब नोटिफिकेशन आ चुका है, फॉर्म फिल हो चुके हैं, तो भाई पेपर होना निश्चित है। केवल एग्जाम डेट आने से ही आपका सिलेक्शन नहीं होगा भाई, आपको एक बेहतर तैयारी भी करनी होगी। मानते हैं कि एक लंबे समय से आप लोग एग्जाम डेट का इंतजार कर रहे हैं, तो भाई एग्जाम अब आपका बहुत जल्द होने वाला है। इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि एग्जाम आपका कब तक होने वाला है और आपकी पढ़ाई की स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए राइट now. चलिए जल्दी से हम सेशन की शुरुआत करते हैं और आप सभी को सबसे पहले मैं एक बात ही बताना चाहूंगा भाई कि अभी कुछ दिन पहले भाई ये कुछ एग्जाम डेट आ चुकी हैं, जैसे वार्डन वगैरह की जो भी फॉर्म फिल हुए थे उनकी एग्जाम डेट आ चुकी है। तो जून में आपके पेपर शुरू करा रहा है DSSSB, ठीक है, आपका mts का नहीं मेरे भाई, कुछ पोस्ट और भी आई थी जैसे वार्डन हुआ और भी स्पीच थेरेपिस्ट का हुआ या warden reserve for male only, ये सारी जो पोस्ट आई थी उनकी एग्जाम डेट आ चुकी है, पहले ही पहले ही बोर्ड ने अनाउंस कर दी है, ठीक है। 10 जून से ये पेपर कंडक्ट कराएगा बोर्ड और 30 जून तक ये पेपर कंडक्ट कराएगा। तो जून में तो आपके पेपर होने की पॉसिबिलिटी बहुत कम है, बहुत कम हम कह सकते हैं कि भाई जून में आपका पेपर नहीं होगा, ठीक है। चलिए तो सर कब होगा फिर हमारा पेपर, जुलाई में होगा क्या? आइए अब हम बात कर लेते हैं सर आपका पेपर कब होगा। तो अगर मैं आपके पेपर की बात करें तो आपके पेपर के होने की पॉसिबिलिटी सबसे ज्यादा जो है वो जुलाई और अगस्त में है। जुलाई के फर्स्ट वीक से भी आपका पेपर हो सकता है स्टार्ट हो जाए, लेकिन फर्स्ट वीक में यहां चांस कम है मेरे भाई। जुलाई के लास्ट वीक में चांस सबसे ज्यादा बनते हैं, जुलाई में पेपर आपका कंडक्ट करा लिया जाएगा, मोस्ट पॉसिबिलिटी है। अगर बहुत ज्यादा बोर्ड ने डिले किया तो जुलाई के फर्स्ट, मेरे भाई जून के लास्ट वीक तक नहीं करा पाया तो अगस्त के फर्स्ट वीक में 110% पेपर आपका कंडक्ट करा लिया ही जाएगा, ठीक है। जैसा अभी इस समय बोर्ड का सिनेरियो बना हुआ है उसके अकॉर्डिंग ही मैं आप सभी को बता रहा हूं, ठीक है भाई। चलिए कैसे करें स्कोर अच्छा, तो भाई आप सभी अच्छे से जानते हो कि mts की जो वैकेंसी है पिछली बार की तुलना में इस बार अच्छी वैकेंसी है, ठीक है। जब इस बार अच्छी वैकेंसी है mts की तो आप मेरे भाई ये भी अच्छे से जानते हो कि नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी भी ज्यादा हो और लेकिन समय भी बीत चुका है, इस समय बहुत सारे विद्यार्थी अच्छे तरीके से तैयारी भी कर रहे हैं, तो कंपटीशन का लेवल आप कम तो नहीं कह सकते हो, ठीक है। कंपटीशन का लेवल अच्छा खासा रहने वाला है।
इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले जो भी आपका सिलेबस है वो होप सो आप सभी ने कंप्लीट किया भी होगा, और अगर अभी तक कोई भी चैप्टर उस सिलेबस के अकॉर्डिंग आपका छूट गया है तो वो आप अच्छे से पहले कंप्लीट कर लीजिएगा। देन उसकी मैक्सिमम आपको प्रैक्टिस करनी है। जैसे मैं अगर बात करूं मैथमेटिक्स की, तो मैथमेटिक्स की मान के चलो 25 चैप्टर हैं, आपने उसमें से 20 चैप्टर पढ़ रखे हैं, तो आप क्या करेंगे, बचे हुए 5 चैप्टर को भी पढ़ेंगे। देन उसके बाद आप कंप्लीटली रिवीजन करेंगे। जितनी आप ज्यादा से ज्यादा रिवीजन करोगे, एक क्वेश्चन को जितनी ज्यादा से ज्यादा बार लगाओगे, आपकी वहां से एक्यूरेसी निकल के आएगी। ऐसा हर एक हर एक विषय के साथ आपको करना है, हर एक सब्जेक्ट के साथ करना है। जो आपने पढ़ लिया है उसको ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस में तब्दील करना है। जब आप ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करोगे तो वहां से आपकी एक्यूरेसी निकल के आएगी, आप अपने एग्जाम में अच्छे तरीके से परफॉर्मेंस दिखा पाओगे। और एक बात ध्यान रखना, वीक में कम से कम एक मॉक टेस्ट आप जरूर देना, वीक में एक कम से कम mock test, full length mock test एक जरूर देना, और उस टेस्ट पेपर का एनालिसिस जरूर करना। जिस टाइप के क्वेश्चन आपसे नहीं बन पाते, छूट जाते हैं, उन क्वेश्चनों को देखना कि क्यों छूट रहे हैं, कहां दिक्कत आ रही है उन क्वेश्चनों में, तो उन क्वेश्चनों पे आप ज्यादा मेरे भाई हाईलाइट करेंगे उन क्वेश्चनों को और उन क्वेश्चनों की अप्रोच को जानेंगे। तो डेफिनेटली इस तरीके से अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो आप अपना स्कोर एक बेहतर स्कोर में कन्वर्ट कर पाओगे। राइट now मैंने आप सभी को एग्जाम डेट के बारे में बता दिया है कि आपके एग्जाम होने की जो पॉसिबिलिटी है वो जुलाई अगस्त है। जो जुलाई के मंथ में मोस्ट पॉसिबिलिटी है। अगर बहुत ज्यादा बोर्ड ने डिले किया तो अगस्त के फर्स्ट वीक में आपका पेपर कंडक्ट करा ही लिया जाएगा। तो समय देखा जाए तो कम है, क्योंकि ये जून आपका चल रहा है, ठीक है, जून चल रहा है। अब मेरे भाई जुलाई की बात करें तो बस मात्र आपके पास 25 से 30 दिन है, आप आराम से मेरे भाई अभी लग जाइएगा। अब एकदम ये मत देखिएगा कि sir exam date by default delay हो गई, ऐसा मत सोचिए। बाय डिफॉल्ट जल्दी आ गई तब क्या करोगे, ये भी तो मान सकते हो ना। ये तो मैं बोर्ड का सिनेरियो देख के बता रहा हूं कि बोर्ड का जो इस समय सिनेरियो बना हुआ है उसके अकॉर्डिंग मैं आप सभी को बता रहा हूं, और मोस्ट पॉसिबिलिटी है कि आपकी जुलाई में पेपर आपका कंडक्ट करा लिया जाएगा। ठीक है भाई, मेरे भाई मैं आप सभी के लिए DSSSB MTS का बहुत ही शानदार बैच भी हमारे एप्लीकेशन पर चल रहा है। अगर आप इस बैच में जुड़कर अपनी तैयारी को और बेहतर बूस्टअप देना चाहते हैं तो जुड़िएगा। बहुत ही अफोर्डेबल फी के साथ आप सभी के ये बीच में ये बैच है अर्जुन बैच के नाम से, जिसकी क्लासें 27 मई से शुरू हो चुकी हैं। जो भी क्लासें हो चुकी हैं वो आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिल जाएंगी और आपके एग्जाम से पहले ये बैच पूरा कंप्लीट आप सभी को सिलेबस कराने वाला है इस बैच में। ठीक है, यानी कि इस बैच में हमारी पूरी टीम आप सभी को मेरे भाई आपके एग्जाम से पहले हम सिलेबस कंप्लीट कराएंगे। ठीक है, आप अच्छे से पढ़ेंगे और अपनी एक्यूरेसी को और बेहतर कर सकते हैं। ठीक है भाई, चलिए तो आज के लिए फिर इसमें इतना ही रखेंगे। होप सो इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को ये सारे डाउट अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अब मेरे भाई एग्जाम डेट का इंतजार मत करिए, आप अपनी तैयारी में लगे रहिए। राइट नाउ मैंने आप सभी के सामने जो भी पॉइंट थे ऑथेंटिक वो सारे डिस्कस किए। होप सो ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा, और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलेगा, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए ऐसी शानदार इंफॉर्मेशन के लिए और बेहतरीन क्लासेस के लिए। Okay, bye bye, take care.